नमस्कार दोस्तों, Mentors में आपका स्वागत है और आज हम पावर पॉइंट का सिक्स्थ एक्सरसाइज करेंगे। सिक्स्थ एक्सरसाइज करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप ये पीडीएफ डाउनलोड कर लें और ये वीडियोस देख लें। अगर आप ये कर चुके हैं तो आइए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले पीडीएफ खोल लेते हैं। खुला हुआ है ये पीडीएफ और ये सिक्स्थ एक्सरसाइज है और इसको हमें करना है। तो हमें माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट बनाना है। सबसे पहले हम पावर पॉइंट खोलेंगे। तो ऑल प्रोग्राम्स, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस और माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में पावर पॉइंट 2007। तो आपसे यहाँ पे कुछ चीज़ें कहनी है। यहाँ पे अभी मैं यूज़ कर रहा हूँ विंडोज़ 7 और एम एस ऑफिस 2007 वर्जन, ठीक है। मोस्टली जो मेरे एक्सरसाइज होंगे मैं इन्हीं पर बनाऊँगा, परंतु मैं कोशिश करूँगा कि विंडोज़ 10 और एम एस ऑफिस 2019 में भी थोड़ा काम करूँ, ठीक है, जिससे कि आपको एम एस ऑफिस 2007 का भी आइडिया लग जाएगा और 2019 का भी आइडिया लग जाएगा, साथ ही विंडोज़ 7 का भी आइडिया लग जाएगा और विंडोज़ 10 का भी आइडिया लग जाएगा, है ना। तो अच्छी बात है, है ना। ओके, तो अब आगे बढ़ते हैं और एक्सरसाइज बनाते हैं। तो मैंने पावर पॉइंट खोल दिया। मैं सब पावर सब मैं कोई भी फाइल खोल खोलता हूँ तो क्या करता हूँ, सबसे पहले सेव करता हूँ। तो मैं पहले देखूँगा सेव किस नाम से करना है। तो insert footer and with sorry after preparing your slide as shown above, save it on assigned desktop and naming the file as SSC followed by roll number. तो मैं सेव करना है डेस्कटॉप पे विद दिस रोल नंबर। तो ऑफिस बटन सेव डेस्कटॉप और SSC underscore six exercise छः से स्टार्ट कर लेते हैं, छः सात आठ नौ zero one two three four five, ठीक है। हमने ये सेव कर लेते हैं और ये सेव हो चुका है। देखिए ये तो हमने यहाँ पर सेव कर लिया है, परंतु जब भी आप प्रिंट देने जाओगे तो उससे पहले भी आप सेव करना। प्रिंट से पहले हमेशा सेव करने की ज़रूरत है ही है, और चाहो तो बीच बीच में भी आप सेव कर सकते हो, परंतु प्रिंट से पहले एक बार सेव करना ज़रूरी है, ठीक है। ओके, तो देखिए दोनों बॉक्स थोड़ा ऊपर है तो उनको ऊपर लेके जाते हैं। दोनों बॉक्स सेलेक्ट कर लेते हैं पहले और एक साथ ऊपर लेके जाते हैं, और साथ में जो सब टाइटल वाला बॉक्स है इसको बड़ा कर लेते हैं, क्योंकि फिर थोड़ी आसानी होती है और मेरी आदत भी है, ठीक। अब जो लिखा हुआ सबको टाइप कर लेते हैं, फॉर्मेटिंग हम बाद में कर लेंगे। ये मॉडिफाइड अश्योर्ड करियर प्रोग्रेशन, ये काफ़ी बड़ा नाम है, ठीक है, ये काफ़ी बड़ा नाम है, लेकिन इसको शॉर्ट में इसको हम एम ए सी पी बोलते हैं, ठीक है। और जो एम ए सी पी अप्लाई होता है वो दस दस साल के लिए होता है, टेन टेन ईयर्स, ठीक है। और इसे बोलते हैं this is a non functional financial upgradation scheme, एक स्कीम है। और इसमें अपग्रेडेशन कब होता है, जब हमारा बेंचमार्क, बेंचमार्क क्या होता है एम ए सी पी का, कि जब आपका जो अपार में है आपको वेरी गुड मिला हो, अपार में आपको वेरी गुड मिला है, और साथ ही साथ your basic pay is increased and adjusted to the होना चाहिए यहाँ पे, कोई नहीं, टू नेक्स्ट पे लेवल। इसका मतलब ये है कि मान लो आपने छियालीस सौ जी पी पे ज्वाइन किया है, ठीक है, छियालीस सौ जी पी में ज्वाइन किया, इसको काला कर लेते हैं, परंतु दस साल में आपका प्रमोशन नहीं हुआ, तो आप एम एस सी पी लेके, एम एस सी पी लेके जो अड़तालीस सौ ग्रेड पे का जो बेसिक पे होता है उसको इंक्रीज़ करवा सकते हो। तो आपको नेक्स्ट पे लेवल पर जो बेसिक पे आपका बनना चाहिए तो आपका थोड़ा बढ़ेगा, तो दस साल में आपका बेसिक पे बढ़ जाएगा और आप उस नेक्स्ट पे लेवल पे एडजस्ट हो जाओगे। तो ये एम एस पी के क्राइटेरिया है। अगर आपका प्रमोशन दस साल के अंदर नहीं हो पाता तो उसके लिए रूल है, ठीक है। और ये आपके सर्विस पीरियड में तीन बार ही यूज़ हो सकता है। ओके, आगे बढ़ते हैं, देखते हैं उन्होंने क्या क्या बोल रखा है। Use font size of forty points in agency F B font for title. Title के लिए यूज़ करना है एजेंसी एफ बी, तो यहाँ पे जाओ, एजेंसी एफ बी मिल गया तो टाइटल सेलेक्ट हो गया। ये बोल्ड और अंडरलाइन भी है तो उसको भी कर लेता हूँ, और फोर्टी पॉइंट बोला है तो इसको मैं फोर्टी करूँगा, ठीक। साथ ही यहाँ पे दस दस ईयर्स यहाँ पे यहाँ पे आते हैं। पहले इस बॉक्स को मैं कर लेता हूँ format, format shape, line colour, solid line, line style, इसको वेट बढ़ा देते हैं। सब जगह हमने चार ही कर रखा है, चार हमें ठीक दिख रहा है तो हम चार कर लेता हूँ, और लाइन कलर काला कर लेते हैं, ठीक है। तो हमें ये वाला बॉक्स भी बन गया है। इस बॉक्स में इतना स्पेसिंग है तो मैं पहले ही इतना स्पेसिंग कर लेता हूँ जिससे कि बाद में बार बार देखने की ज़रूरत ना पड़े, ठीक है, कर लिया। अब ये सब कुछ लेफ्ट में है तो सबको लेफ्ट में ले लेते हैं। और ये है हमारा, अब देखिए क्या क्या बोल रखा है। Use font size of twenty eight point in Century for the subtitle. Subtitle के लिए जो है हमें कितना करना है, ट्वेंटी एट, तो ट्वेंटी एट कर लेते हैं पहले, और ये सेंचुरी कर देते हैं, सेंचुरी, ठीक है, ट्वेंटी एट सेंचुरी हो गया। और size of the other font should be twenty four points in Century font. जो अदर फॉन्ट है इतना है क्योंकि ये छोटे साइज है और सबसे छोटा ट्वेंटी फोर है, इन दोनों में से छोटा ट्वेंटी फोर ही है, तो सबको सेट कर लेंगे और इसको ट्वेंटी फोर कर देंगे, ठीक है। इन सब के बीच में एंटर मतलब स्पेस है तो एंटर में लगा देते हैं, एंटर एंटर एंटर, ठीक है। अब देखिए इसे हमने फोर्टी कर दिया, इसे ट्वेंटी एट कर दिया, ट्वेंटी फोर कर दिया, तो पहला दूसरा तीसरा चौथा चार पॉइंट हो चुके हैं। अगला पॉइंट है text content should be bold, italic, underline, align and bulleted as per the given sample slide. तो जैसा जैसा दिख रहा है बोल्ड है तो बोल्ड कर लो, तो मैंने बोल्ड पहले ही कर दिया यहाँ पे, इसको छोटा कर लेते हैं, इसको ठीक हो गया। हम्म। तो बोल्ड अंडरलाइन यहाँ पे हो चुका है, इसे हम इटैलिक करना है, इटैलिक कर लो, इसमें बुलेट्स हैं तो यहाँ से बुलेट में चल जाके बुलेट ले लो। बुलेट्स के बीच में स्पेसिंग है तो स्पेसिंग कर दो। ये दिस जो है दस के नीचे है तो दिस दस के नीचे ले आते हैं। ठीक है, स्पेसिंग आ गया है। और ये भी रेड है, उधर भी रेड है, चलो ठीक है, कोई नहीं। और और जो मॉडिफाइड के नीचे ये हाइफन आ रहा है, मॉडिफाइड के नीचे हाइफन ही आ रहा है, सब कुछ ठीक जा रहा है, तो इसको थोड़ा छोटा कर लेते हैं। और ये देखिए, ये जो है ये लेफ्ट लाइन है, पर देखिए एडजस्ट के बाद अकॉर्डिंग वर्ड पे नेक्स्ट पे लेवल मीन्स जो अकॉर्डिंग वर्ड है हमारे नीचे आना चाहिए। ठीक है, तो एडजस्टिंग दो एडजस्टेड एडजस्टेड के बाद मैंने टू नेक्स्ट पे लेवल लिखा है, फिर मैंने अकॉर्डिंग नहीं लिखा। आपको कुछ मिस्टेक्स आपको सही करनी होगी। मैं आपको समझाने लग गया था ना, तो इस चीज़ों पर मैंने भी ध्यान नहीं दिया, तो एक बार पढ़ लेते हैं। Ten ten years, this is a non functional financial upgradation scheme. The benchmark to get M S P is very good as recorded in APAAR. Your basic pay increase and adjusted according to next pay level. ठीक है, सब कुछ ठीक है और ये लगभग लगभग सब कुछ सही सा दिख रहा है। तो आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं क्या है। Insert footer with date, roll number and name on the respective locations as shown in the sample slide. Size of the font should be 14 points in Calibri font. ठीक है, तो insert header and footer, date and time, update automatically ले लेते हैं और यहाँ पे 29 नवंबर ले लेते हैं। साथ ही फुटर में नेम और रोल नंबर लिखना है, तो पहले रोल नंबर है फिर नेम है। देखिए रोल नंबर और नेम लिखना बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, रोल नंबर और नेम लिखना बहुत इंपॉर्टेंट है। और डेट, फुटर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। ऊपर कुछ लिखो ना लिखो, फुटर बहुत इंपॉर्टेंट है, तभी आपकी आपकी कॉपी चेक होती है। Seven eight nine zero one two three four five और स्पेसिंग देके नेम और ये अप्लाई। ठीक हो गया। तो इन दोनों को सेलेक्ट कर लो और फॉन्ट लिखना है कैलिबरी और बारह, सॉरी चौदह। ठीक है, ये हो गया। थोड़ा खिसका लेते हैं। नवंबर जो है इस लाइन के नीचे आना चाहिए क्योंकि इस लाइन के सितंबर नीचे है, तो ऐसे कर लेना है, तो कर लिया। अब कहीं पे क्लिक करके इसको सेट कर लो और इसको बड़ा कर लो। ठीक हो गया। इसको लेफ्ट साइड ले आता हूँ। ओके, तो राइट ही लेते हैं इस बार, मर्जी है मेरी। ठीक है, वन का मंडल यहाँ पे स्पेस तक आता है। अब स्पेस लगा के जहाँ पे आर जा रहा है ना वाई के नीचे, वहाँ तक लेकर आने की कोशिश करेंगे। पहले सही है, कोई दिक्कत ही नहीं है, सब कुछ सही है, हमें कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी। तो एग्जामिनर जो होता है ना, इन दोनों के बीच की स्पेसिंग देखता है। ये नवंबर जो लिखा है और रोल नंबर जो लिखा हुआ है, इन दोनों के बीच की स्पेसिंग देखना है कहाँ तक है। तो इस ट्वेंटी से लेके, इस ट्वेंटी के जीरो से लेके रोल नंबर are के बीच की स्पेसिंग जितनी यहाँ दिख रही है उतनी ही होनी चाहिए। ठीक है, तो वो अपने पैनी नज़र से चेक कर लेता है, तो आपको भी अपनी पैनी नज़र से चेक कर लेना है। ठीक है, तो इसको सेव कर लेते हैं, सेव और प्रिंट प्रीव्यू।
प्रिंट प्रीव्यू में पता चल जाएगा हमने कुछ गलती करी नहीं करी, तो मैंने मॉडिफाइड हो गया, ये ठीक हो गया। मॉडिफाई का एम जो है इस हाइफन के सामने आ रहा है, टेन के नीचे दिस आ रहा है, टेन के नीचे दिस आ रहा है, और यहाँ पे स्पेसिंग ठीक है, यहाँ भी स्पेसिंग लगभग बराबर है, और हमारा बॉक्स भी ठीक बना है। इसको क्रॉस कर लेते हैं बीच में, क्या आ रहा है ये, ठीक है। तो हमारा ऐसे करके पूरा पूरा ठीक दिख रहा है। हमारे जो ये वाला बॉक्स है थोड़ा सा बड़ा नहीं दिख रहा, ठीक है। अपग्रेडेशन के बाद थोड़ा स्पेसिंग कम है और ये थोड़ा ज़्यादा है, तो बस थोड़ा सा बॉक्स सही करना होगा, बस कि इसका ये विड्थ कम करना होगा और कुछ नहीं है। और आपका यहाँ पे ये डेट भी आ गया, रोल नंबर भी आ गया, नाम भी आ गया, तो सब कुछ सही है। तो आप आठवां और नवा पॉइंट भी पढ़ लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप ज़रूर पढ़िएगा, मैं नहीं पढ़ रहा, मैं, पर मैं बताऊंगा आपको करना क्या आठवें नौवें पॉइंट के लिए, ठीक है। पढ़ूंगा नहीं पर समझाऊंगा ज़रूर। ठीक हो गया। अब बॉक्स काफ़ी परफेक्ट टाइप का लग रहा है, बस ये थोड़ा ज़्यादा छोटा कर दिया इसकी विड्थ, हल्का सा बढ़ा दो यार। हम्म, अब ठीक हो गया। इसको आप प्रिंट कर सकते हो। प्रिंट करने से पहले आपको सेव करना है, तो सेव कर लो। अब आपको कुछ चीज़ें बतानी है। आठवें नौवें पॉइंट में ही लिखा हुआ है जो आपका डेट है, रोल नंबर है, नाम, ठीक है, आपके इसमें स्लाइड में होना चाहिए, डेट, रोल नंबर, नेम। साथ में जब आप इसको प्रिंट करोगे, कैसे प्रिंट करोगे, यहाँ पे जाके प्रिंट कर दबाओगे, जो प्रिंटर होगा प्रिंट हो जाएगा। जो प्रिंट जब होगा एक पेपर पर प्रिंट होगा, तो उस पेपर पर आपको हाथ से, हाथ से आपको, आपको अपना नाम, रोल नंबर, डेट, नाम, रोल नंबर, डेट लिखना है, साथ में आपको साइन भी करना है, बस इतना काम है, ठीक है। तो उम्मीद आपको समझ आ चुका होगा। अगर आप ये चीज़ नहीं करेंगे तो लिखा होगा you will be awarded zero marks automatically, ठीक है। तो इन चीज़ों का ध्यान रखिएगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको सब कुछ समझ में आ गया हो, और इसी उम्मीद के साथ बाय दोस्तों, and have a nice day.